नमस्कार मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं हिल्थ इंडिया जहां हम बात करते हैं आपके और हमारे सेहत के बारे में तो चलिए आज हम जानते हैं क्या वाकई में आम खाने से आपका वजन कम हो सकता है चौक गय न जानकर लेकिन चलिए आज हम आपको यही जानकारी देने जा रहे हैं आम खाने के शौकी लोग आम खाने का बस बहाना ढूनते रहते हैं और अभी तो मौसम ही आम का चल रहा है और फलो का राजा आम को कहा जाता है और आम किसे नहीं पसंद होता है फिर चाहे वो मैंगो शेक, स्मूदी, लसी या फिर फल के ही रूप में क्यों ना खाने को मिल जाए इसका रसीला स्वाद बच्चा हो या बड़ा हर उम्र के लोगों को पसंद होता है लेकिन बाबजूद इसके कई लोग मोटापे और बढ़ते बजन के डर से आम खाने से पढ़हीज करते हैं ऐसे लोगों को लगता है कि आम में मौजूद कैलोरी उनका बजन बढ़ा देगी तो आईए जानते हैं कि क्या वाकई आम के सेवन आपकी वेट लॉस जर्णी को प्रहाबित कर सकता है या फिर आम को डाइट में शामिल करके भी आप कम या कंच्रोल कर सकते हैं अपना बजन चलिए बात करते हैं सबसे पहले आपको बता दे कि आम में फाइबर, बिटामिन सी, तामबा, फुलेट, बिटामिन E, बिटामिन A, बिटामिन B5, K और B6, पोटाशियम, मैगनीशियम, मैगनीज जैसे खनीचतत मौजूद होते हैं जो सिहत को कई तरह से फाइदा पहुँचाते हैं बजन घटाने के लिए आपको बताते चले रिसर्च के अनुसार आम में पायज आने वाले बायो एक्टिब कंपाउंड और फाइटो केमिकल वसा से जुड़े जीन को दवा देते हैं जिसके कारण शरीर पर अतरिक्त चले भी नहीं जमती और शरीर का बजन भी घटता है विशशग्यों की माने तो अगर आप वेट लॉस जड़नी पर है तो अधिक मात्रा में आम का सेवन करने से बचे अधिक मात्रा में आम खाने से आपका बजन बढ़ सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि आम में अधिक मात्रा में कालोरी मौजूद होती है आम का जरूरत से ज्यादा सेवन आपकी वेट लॉस जड़नी में बाधा बन सकता है आपको बता दे कि अगर आप आम की सही मात्रा में सेवन करते हैं तो आपका वजन नहीं बढ़ेगा अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो शेक, आमरस या स्मूदी के रूप में इसका सेवन करें एक दिर में एक से ज्यादा खाने से बचें सुनिशित करें कि आप आम को भूजन के साथ नहीं खाएंगे भूजन से पहले या फिर सुबह और शाम के नास्ते में आम का सेवन किया जाए तो कैलोरी इंटेक नियंत्रित रहता है इससे बजन बढ़ने की समस्या नहीं होती चली अब आपको ये भी बता दे कि आप आम कब खाये हमेशा आम को दोपहर के समय खाना चाहिए इसके अलावा स्नाक्स के रूप में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं साथ ही आपको ये भी सलाह दे दे कि आम खाने से सिहत को कई फायदे भी होते हैं बजन घटाने के दौरान आप आम का सिमित मात्रा में सेवन करते हैं लेकिन अधिक आम खाने से ये आपका बचन बढ़ा भी सकता है। तो सिमित मात्रा में अगर आप आम का सेवन करते हैं तो आपके डाइट प्लान के रुटीन को ये बल्कुल भी नहीं बिगारेगा बल्कि और आपकी शाहायता करेगा। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं ऐसे ही तमाम अन्य जानकारियों के लिए हमारे साथ बने रहे चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पीच को लाइक करना ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।